आज की कथा में गुरुजी के पास आया एक ऐसा पत्र जिस पत्र में साफ साफ लिखा था कि महादेव की कृपा से सात बसों की मालकिन बनी है। कैसे बनी है, कौन सा उपाय किया है, ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जो कि पूज्य गुरुदेव ने दी है। तो ध्यान से पूरा वीडियो अंत तक अवश्य देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दें। देखिए, आज एक ऐसा पत्र आया जिसमें साफ साफ लिखा था कि उनके पास में पहले एक बस हुआ करती थी, जिस वजह से उनके घर की रोजी रोटी चलती थी, परंतु किसी कारणवश उनके घर में अचानक से इतनी ज़्यादा परेशानी आ गई कि उनके घर की ज़मीन भी बिक गई। यहाँ तक कि रहने के लिए घर भी नहीं था और पूरा घर यानी कि वो एक एक पाई के लिए मोहताज हो गए। पूरा घर नहीं रहा उनके पास, न ज़मीन रही, न जायदाद रही और ना ही उनके पास उनकी खुद का कोई साधन ऐसा रहा जिसकी वजह से उनकी रोजी रोटी चल सके। परंतु किसी ने एक दिन उनको बता दिया कि सीहोर वाले महाराज की कथा टीवी पर आती है, आप कथा के सामने यानी कि जब कथा लाइव चल रही हो तब आप टीवी के सामने आसन बिछाकर अपने मन में जो इच्छा लेकर के कथा को लगातार पूरे सात दिन तक एक ही आसन लगा करके अगर आप सच्चे मन से सुनोगी और आप जिस कामना से सुनोगी वो कामना आपके पूर्ण हो जाएगी। तो उन्होंने ऐसा ही किया। उन्होंने टीवी के सामने बैठकर पूज्य गुरुदेव की लाइव कथा का श्रवण किया और सात दिन तक लगातार कथा सुनने के बाद धीरे धीरे महादेव का चमत्कार उनके जीवन में आया। साथ ही गुरुदेव कहते हैं कि एक लोटा जल कभी भी आपको चढ़ाना नहीं भूलना चाहिए, इसलिए उन्होंने लगातार महादेव के चरणों को पकड़ लिया और वे जब भी कथाएं आती महादेव की कथाओं का श्रवण करती और अपने घर में जो भी काम काज करती मन में श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र का स्मरण करती रहती। साथ ही साथ वह एक लोटा जल मंदिर में जाकर के महादेव से विनती करती कि आपने मुझे सब कुछ दिया है और अब आपने मुझे दर दर की ठोकर खाने के लिए मजबूर कर दिया, आप मेरा भला करें। वो गुरुजी से यानी कि गुरुजी की कथाओं से साल 2019 से जुड़ी हुई थी। लगातार चार पाँच वर्ष के बाद लंबे संघर्ष के बाद महादेव की कृपा उनके ऊपर प्राप्त हुई और वो लगातार उनकी कृपा को प्राप्त चलते ही उन्होंने एक बार निर्णय कर लिया कि वो अब महादेव उनकी कर, उनको भक्ति को नहीं स्वीकार कर रहे हैं, इसलिए वो जाकर के कुबेरेश्वर भंडारी के पास जाएंगी और वो सीहोर आई। और सीहोर आकर के जब वो अपने घर गई तो लगातार छः महीने नहीं हुए और उनके घर में छः महीने में सात बसों की खरीदारी हो गई और वो सात बसों की मालकिन बन गई। उनकी ज़मीन जो बिक गई थी वो वापस उनको प्राप्त हो गई। साथ ही गुरुजी ने एक विशेष उपाय यहाँ पर ये बताया। यहाँ पर गुरुजी ने एक विशेष उपाय, बिल्कुल नया उपाय आज की कथा में ये बताया कि जो भी व्यक्ति अपने जीवन में अपना खुद का मकान चाहते हैं, घर नहीं है और वो चाहते हैं कि उनका मकान जल्दी से जल्दी बन जाए, तो उन्होंने गुरुजी ने कहा कि अगर वह एक नियम अपने जीवन में धारण कर लेते हैं तो छः महीने के अंदर महादेव उनका जो घर है वो कहीं ना कहीं से दिला ही देते हैं। अगर आपको यकीन नहीं होता है तो आप प्रैक्टिकल के तौर पर ये वाला उपाय कर सकते हैं। गुरुजी ने कहा कि कोई भी पाँच से छः वृक्ष बेल बेल वृक्ष के देखें, यानी कि जो बेल पत्री वृक्ष होता है उसके वृक्षों को ढूंढना है और लगातार पाँच छः वृक्ष एक ही स्थान पर होने चाहिए, यानी एक ही जगह पर लगातार होने चाहिए। और उन वृक्षों को ढूंढने के बाद उनके नीचे साफ सफाई करना, उनको पानी देना और उनकी देखभाल करना प्रारंभ कर दें। और यह कार्य अगर आप प्रतिदिन महादेव का स्मरण करते हुए करते हैं तो लगातार छः महीने भी नहीं बीतेंगे, तब तक आपके खुद का घर होगा, मकान होगा। अगर आपको यकीन ना हो तो गुरुदेव ने कहा कि प्रैक्टिकल करके जरूर देखना, महादेव देता जरूर है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब।